अबेजला विजियाद के अद्बन थी, तो वजीर जानता था सावजान, कि ये जियाद का मुखालिफ है, मानता या नहीं मानता, एक फर्मान निकालगे बताया, माविया का, कि एक जमाने में माविया, अबेजला इतने जियाद को पुरुफे की गौदारी देने वाले थे, क कि मिया, अगर आपके अब्बा जिदा होते हैं, हजीर से कहा उसने सर्जान है, आपके अब्बा जिदा होते हुखम देते हैं, जरूर मानता है, वो फर्मान निकालगे बताया, अबेजियाद के जाओ, कुफे का चार्ज भी तुम लो, और वहाँ हारा दिगर रहे समालो, क मैं जा रहा हूँ, मेरे भाई की इताद करना, उसमान इजने जियाद की, कुफा रवाना हो गया, अब काला शमला बाद कर बजीर शकील आद्मी हो भी, और अपने 500 आद्मियों के साथ, 500 सातियों के साथ, कुफे में दाखिल हो रहा है, और यहां कुफे वाले, यह सुन लि और इंतिजार है इमाम आले मखाम का, जो देखें सिया शमला बना हुआ है, गोरा गुंता भी है, और गुंता जरा चाही बालों मोंता, दोरने शकल वाला माने दुकता है, अब नौजवाना बहु से कुफे के, नौजवान बच्चे इमाम आले मखाम को देखें भी नहीं जो इतने जियाद की सवार आए समॉझे के हड़ा अिमाम आलिम अखान ते divers अब लोजमान कशियों फे दारे बारा है मरहब अबिका यम्न रसूल इल्ला ना रसूल इल्ला और रसूल इल्ला के सहाथ़दे आप पयान आग अगारक हो कर जा रहा है कि यहां तक कि नौमार इब बश्रीर की कोठी पर आ गया अब आप बाहर सुप जबाँ अक्राप और नहारे चल रहे हैं कर रहते हैं का जाना मरहबा है आला मुंसादा है यादा कर रहां रहा है और नौमार बश्री अबर्चश की आखे आले बखा पश्रीद लाये वह यजीद के मुलाजित थे दरवादे के सामा मेंसे कहा साहिवजादे मैं आपसे लड़ना भी नहीं चाहता और यजीद की अमानत आपको देना भी नहीं चाहता इतने जियाद आगे जाके नुमान दमाग खराब है तेरा खुल वैवदुल्लाह जियाद हूँ जो सुनना था साथ सुनने है सुनको तो वापस हो गए नुमान दर्माद खुले अपने हाठ्मियों के साथ दर्दाखिल हुआ दर्माद बदगरा और क्या-क्या खबर लिया नहीं वालों नुमान की दूसरे दिन मस्जिद में अस्वरात जाम्हां अस्वरात जाम्हां आई पकारते गभ्वखते एक आपकों इतना नहीं मालोों कि सब्सक्राइब आली खरूच किये करें नौजी बिल्लाएं हर हर खदम पर बातिल खुवते जब मुख्वा मिलता है बातिल परस्ती को जाहर करते चले जाते चुके नमाज के जरीए हकुमत मिल रही थी जी, खुराद के जरीए हकुमत मिल रही थी और बीद के जरीए हकुमत मिल रही थी बीद का जाहर, खुराद का जाहर, नमाज का जाहर पूरा रखे और नमाज की रूह भी खैब होगी वहां से, खुरान की रूह भी खैब होगी मुसल्मान और कलमा एक था, अब मुतफर्रिख हो रहा है खुद्बा देरा है इन जियार काभी अलमुमिनी यजीर ने मुझको अपना नायब बनाकर गौनर बनाकर कूफा बेजा है स्यासी तक्रिर शुरू कर दिया और हुखम दिया है जो यतीम, बेवा, मुताज है उनकी मदद करो जो मजलूम है उनकी मदद करो और जिनके होख नहीं दिये गए उनकी हकदा करो तंखाओंवे इधापा करो और जो बागी हैं उनके सर खलग करो तुम लोग अपने जानों पर रहम करो और मुसलिम को मेरे हवाले कर दो अगर किसी के पास मुसलिम का पता चलेगा तो उस घर को, घरवालों को, उसके खांदान को और उस खांदान के लीडर को सब को सुली दी जाएगी सबसे पहले घरों पे पहरे बिटाए गए, खांदान तलाशिया शुरू हो गए जी मामिला हुआ वहाँ सांती साथ इबन जियाद ने खुफिया भी छोड़ दी अब मुसलिम की तलाश के लिए हजरत मुस्लिम बनिय अकील अब तक मुक्तार सख़वी के घर में थे, अबनिय जियाद आने के बाद हांद उमर्वाई एक रइज थे, अगरिचे के उक हम वह हजरत हन हज Engagement को बुलाई नहीं हजरत हुसा मुसलिम को बुलाई नहीं हो हरत मुसलिम कि जब मालब हुआ के मुझतार के घर की तलाशी ली जाने वाली है तो फौरा महानी के घर पड़ गए घर के सहन में दाखिल हो गए वहाने से कहा कि मुझको बना दो तो महानी ने कहा कि मुसलिफ Rei Pあのee थे और शुरफा आ design your book निभाने वाले होते हैं जाब दे सकता था अब मेरे घर के हद में आगये हैं आई ये शरीफ आना शराफ़ा से भर पूर इस तकबाल किया उस तहरीक में ने थे कुछ ने थे हो और घर में आपको रख लिया इदर खुफिया फिर रहा है ये हज़रत में मसलिमिन ऑसजा इमाम आलिवखांग के एक उंट्खि परेजगार जांटिसार थे लोगों को मालूं हो गया था के मसलिम से मिलना है तो कुफे की जाव मस्जीद में मसलिम इज़ रहने बुजर गहें उनसे मिले तो तो उनों मिला दे ते तो वो खुफिया तीन हजार के रखब लेकर मुस्लिम निया और सजा के पास पहले दिन आकर इमाम आली मुखाम की मुहब्बत पे आहें भरने लगा ताकि ये वालू हो जाए कि मैं भी आज शेखान अली में से दूसरे दिन भी आकर बेखारें के जार किया तीस सरे दिन तीन हजार अश्रफिया पेश किया कि वहादर मुस्लिम के खिन्मत में पहुंचा दीजिए बैद करने के लिए बेखराब ये सादा दिल सादा लो अल्ला का फदल है मिया तुम पर क्या फुर्मानिया है तुम्हारे क्या तरफ है तुम्हारी मिलादों का वुसलिम से ले जाकर वुसलिम से बिलाए हाथ चुमा मौंपे किरा धाड़े मार मार कर या अली या हुसें मिलकर होते रहा अब क्या बुश जाके पूरी रिपोर्ट दे दिया कि मुस्लिम हानी अपने अरुआ के मकान में अभी अराज फाज भी नहीं हुआ था एक दो वाकिया हो भी हुए उबेदिल्ला इतने जियाद के साथ बड़ बड़ सरदार भी आये थे उसमें शरीक इबन आवर एक सरदार था ये इमाम आली मुखाम का बड़ा शैफ्ता और शैदा था वो कूफा आने के बाद जरा अलग हो गया इतने जियाद से के बीमार पड़ गया तो फासी इपने फ़िया के मकान में क्योंकि इतने जिया से हाला इंग तो इपने जिया इयाद सुनत है वाला इपर की याधत करने के लिए आया हूँ तो शरीक इतने आवर हैदर मुस्लिम से कहने लगे कि वो शैतान जालिम आज मेरी आदत के लिए आ रहा है आज का मुख़ा जाया ने करना एकदम हमला आवर होना सर खलब कर दो तो शारी हुसीबट टल जाएगी और मसरा जाके मैं वहां का इंतिजान करूगा खानी इबन अर्वा मुझूद थे साहिव मकान बड़ा शरीफ आदम है उन्हें कहा कि मेरे गर में किसी को खतल करना मेरी तबियत उसको बरदाशी कर सकते इबन जियाद आया अपने खास बाड़ीगाड महराग लगलाग था बड़ा खवी हैकल वो पीछे साहे के तरह खड़ावा ऐसा इयादत किया और शरीक इतने आवर इशारा देने के लिए शर पढूरा है कि क्या हुआ तुम लोगों को कि सलमा को सलाम नहीं करते विए शर पड़ती यह रहे तो इतने शियाद क्या बात है तो शारी कहा कि हिजियान बॉहार में आ रहा है और इसी बाते कर रहे हैं लगिए बहराद प्रा उशार था हो तो का बारा तलिय आसे खत्रा मालुम हो राद लेके निकले राद शरीक ने कहा मसलिम से कितना अच्छा मौखा तुम खो दिये तो कहा मैं इस वास थे खो दिया मारना आसान था उसका दो चीजें मुझे रोगी एक तो ये है मेरे आखा जराब मुहम्मद रर्सुल्ल्लाह ने रिशात फर्माया कि कोई मौमिन को धोके से खतल ना करे इस से अद्दाद फिकर भी मालूँ होता है अभी चुके खिताल जाहर नहीं वा एक जियात का और दूसरा जो साहिवे मकान मुझे को पना दिये हैं ये भी इसको पसंद ने करने हैं तो ऐसे उसूल पर चलने वाले वरना बकारी के जरीए धोके बाद साजिशों के जरीए पताग हासिल करना ये सियासतदारों का जो मामिला हुआ तो हको हको जाहर करना है लाग मसीबत उसमें आ जाया वो खुफिया सारी इतलया दे दिया हानी को बलाया गया हानी को खळब नहीं थी कि महाँ इतलया पहुँआ पहुँच गई है ज्मी हाली अब एब स्क्रवा के दरबारे पहुचे तो उब लोहों से कहा खाहन को उसके पाऊने खुद मेरे पास ला लिया फिर शेर पड़ा उरीद उहयात हूँ वैरीद उकतली मैं तो उसकी जिन्दगी की तमना रखता हूँ लेकिन वो मेरे खूद का प्यासा है खुफिया सारी इत्रा बता दिया था तो कहा हानी इपन अर्वाने देख इपन जियात बात सही सही है ना मैंनेहानी को दावत भी ना बुलाया वो मेरे मकाम में दाखिल हो गए उसे पना के द्रखास की और मैं पना लेने वाले को बगएर पना दिये के बाहर कर देना मेरी गिरत गवारा निकलिए अब मेरी पना में है अगर तुम भी चाहते है तो मैं जाके कहीं और उनको मुत्खिल कर देता का नए ने ने पाल जाना पड़ेगा का मर जाँगा जान जाए लेकि मेरे पाल परना लेने वाले को दुश्मत के हुआलेuest ने करता क्या किरदार है शराफत का किरदार है अब्लाफ पर कोई वो दाया नहीं है दीप का शराफत के दखाद आए इबन जियाद उसका गुलाब महराद दोनों मिलकर हाद नहानी को मारने लगे बाल खीटने लगे जुल पकड़ पकड़ कर खुन खुन हो गए कोराम बच गया और यहीं मश्रूब हो गया कि हाने ही शहीद कर दिये गए तो खाने के खबीले वाले इबन जियादी कोटी को खेर लिए हज़ाद मुस्लिम को मालों हुआ वो भी अपने बैद करने वालों को पकारे तकरीमान चाहदार आद में जमा हो वे और लोग जमा हो रहे थे सब इतने जियादी कोटी को खेर लिए वो दर्वाजे मद्बूती से अद्द से बड़िया मुखफल कर दिया ताले डाल दिया और बड़े बड़े खान खबीले के सरदारों को कोटे पे चादा दिया तो देखो आप से यह मैंने कह रहा हूं आप जाकर बाहर करें दीजिए कि हानी जिन्दा है बस और जासुस को पीछे लगा दिया आप खादी शुरह उपर चड़ें कहा कि लोगों हानी को मैं देखकर आ रहा हूं जिन्दा है अब उसके बाद बैब बैब आईस हों के रुष्वतें देखा जेब भर दिया सुब अपने अपने खांदान और खबीले के नौजवानों को घरों में जाने की तल्खीन करने लगें रात होने लगी तो मैदान साफ था सिर्थ तीस आदमी साथ हदरते मुस्लिम करें उनको लेकर मगरिक के नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में दाखिल हुए नमाज प जानाले गलियों में फिर रहे थे किंदा के गली में एक चबूतरे पर बैड़ गये है और खातून दरवादे में से ज्ञाकी देखा एक नौवारिद मुसाफिर बैठा हुआ है आप ने उससे पानी मागा पानी लाकर पिलाई पीकर वहीं बैड़ रहे हैं उसने सक्ती से दो का क्या बात है रात हो रही क्यों नहीं जाते कहा मेरा नाम मुस्लिम है हरते हुसाइड ने यहां हाला देखने के लिए भेजा अठारा हजारा आदी मेरे हाथ पर बैठ किये जान की इखबाजी लगाने की लेकिन सुमों ने साथ छोड़ दिया है दुश्मर मेरे पीचे तो उसने कहा आईए कमरे में पना देती है कमरे में छुपा दिया बिलाल नामी बेटा रात में आया देखा कि खिलाफ मामुल वालदा बार बार कमरे में जा रही है कुछ ले जा रही है कई पांदी ले जा रही है कि खाना ले जा रही है किया मामिला है कहा मुस्लिम यहां बना लिए और वहां इतने जियार एलान निकाल दिया जिस घर में मिलींगे उस घर वालों को घर के खांदान को खबीले को सरदार को सब को सुली बचा कर पूरे खबीले के गरों को आख लगा दोगा बिलाल नावी बेटा हैरान हो गया अब जो धंकी हुकूमत की तरफ से थी उससे कापते लगा खुछ जाकर मुहमद इबने अश्यस जो कुटवाल था उसको जाके खबर कर दिया वो उतने जिया से कहा सतर आदमी हदरते मुस्लिफ के गरफ़तार करने के लिए आए तने तनहां आपके डटका उनका मुखाबला किया कब तक मुखाबला करते मुहमद इबने अश्यस ने आगे वरकर कहा कि मुसलिफ तुम हत्यार डाल दो तुमको अमन दी जाएगी कहा अमन देना तेरे एक्तियार पे नहीं है फिर रोने लगे आप और एक दुश्मन था उ कि 18,000 आदमी आप पर जान खुर्बान करने के लिए तैयार है आप कूफे का इरादा फरमाईए लगे लिखने के बाद ये अहरत हो गई है कूफे वालों पर भरोसा मत करें मत करें वो वापस हो जाएं मौहमद अब्याश्रस ने एक आदमी कर रवाना किया और वो आदमी इमाम आली मुखाम को जबाला एक मुखामे वहां पर मुलाखात किया और पयाम पहुंचाया वहां से हजरत मुस्लिम को इपने जियाद के पास ले जाया गया गुफ्तगू हुई आखिर में खतल का फर्मान जारी कर दिया हजरत मुस्लिम ने उमर इबन साथ जो हजरत साथ इने में वक्कास का बेता था विश्तों में था एले बैत के उसको अपने खरीब बुलाया एक वसीयत करना है हुई अबर इबन साथ खरीब आने से डरने लगा इबन जियाद ने कहा जाओ अबर और क्या वसीयत करते हैं ना रवाना करो इंज़ वाली मुखाम निकल के हैं उनको रोगने यह पूफे वालों और भरोसा ना करें और दूसरा यह कि यहां रहने तक मेरा इतना फर्ज हो हो चुका है है कि मेरे रिष़्ाईदा कुचराव आप भी मेरे sort को पौश्चे और से पैसे कर पहले बोगे में अधाकर दी यह बाद मेरे खरीब के लोग अपको अधा कर दीएज्या इन वसीयतों को करने के बाद आपको बाला खाने पर ले जाया गया और वहां से शहीद करके सर अध्यकने को फेक दिया गया उसके बार इमाम-टाली मुखाम को वो सफीर मिला जो मुस्लिक का बाठ चहादत बयाँ पहुचाया इमाम-टाली मुखाम इना लिल्दाई वैंना इले लिही राज़या पढ़ने लगे लेकिन वहां भी इमाम-टाली मुखाम तौखु फर्मा रहा है थे लेकि हदरत मुस्लिम के साहिवजादों ने कहा हम अपने अबाजान का इंतिखाम लेकर रही कुछ के इंतिखाम के बगए हमको जिदगी में सुकुन नहीं मिलेगा इमाम आली मुखाम आगे बढ़ रहा है अपने एक सफीर को जितका नामे नामी मुबारक इमाम आली मुखाम ने अपना पयाब देकर कुफे को रवाना किया कुफे के सरहत पर इबन जियाद की पुलिस फरों के दफ्तार करी और इबन जियाद के पास खैस को भेज दिया गया इबन जियाद ने खैस का खत ले लिया और कहा कोठे पे चड़ जाँ और कोठे पे चड़ कर इमान हुसैंग को गालिया दे खैस कल्मा पढ़ते हुए कोठे पे चड़ रहे उसके बादी का आए लोगो आए कूफे के रईसों आए कूफे के नौजवानों सुनो जिगर गोशे रसुल्ला फ़ला मुखाम देर आ चुके हैं सब कूफे के बाहर दिखलो अब ते सरों को उनके सांदे बिछा दो उनका इस्तग्बार करो इपने जियाद खैस की बहादूरी पर शुजाद पर हैरसदा होकर देखने लगा और कहा के उसको ओपर से ठीकेल दो रीचे पटक दो जोनादे जालिमों ने खैसिते मुसरहत को जो इमाम आलिम खाम के आखरी सकीम थे उपर से पटका आपका जिसम पारा-पारा हो गया कल्मा पढ़ते हैं आपका दब गया इमाम-आलिम खाम आगे बढ़ रहे हैं रास्टे में एक मुकाम पर खाफ़ला ठहरा हुआ है इमाम आले मुखाम अपने खैमे में तश्रीफ फर्मा है तो इसी ओंग नहीं आ गई और देखना जो था आपने देखा और जोर से इन्ना लिल्लाही वई इन्ना इलही राजियों पढ़ते हुए जाक पड़े साहिद्जाद अलिय अक्बर सामने आए पूछा कि अबबजान क्या बात है ये बेखरारी का नारा आपने मारा कहा कि बेटा मैंने देखा लोग एक मुनादी दिदा कर रहा है लोग आगे आगे चल रहे है मौत उनके साथ साथ आ रही तो अलिय अक्बर ने पूछा अबबजान क्या हम अक्बर नहीं है इमाम आलि मुझान ने कहा कि बेटे हैं इसमें शक क्या है हम हखपर है तो अलिय अक्बत ने कहा अबाजान जब हखपर है तो फिर हजार जान भी हमारी हखपर खुर्बान है इवाम आले मुखाम ने साहिमजादे को सीनी से लगाया आगे बड़े उजर से हुर इपन यजीद इपन जियाद ने हुर इतने एजीद में एक हजार सिपायों के साथ इमाम आली मुखाम के रास्ता रुखने के लिए बेज दिया हुर पड़ाओ डाल दिये जोहर का वक्त था इमाम आली मुखाम में अजादिलवाई जमाद का वक्त हुआ आपने पूछा हुर हुर क्या तुम अलाइदार्जमाच बनाओ या हमारे साथ नमाज पढ़ोंगे हुर का दिल एहल बैति-इथार के मुहबब और से नमाद अधा हुई नमाद अदा हुई इमाम आली मुखाम ने खुदबा दिया और कहा कहे कुफे वालो मैं अस्खुद नहीं आया मेरे पास दलील है तुम लोगों ने बुलाया है मेरे हाथे बैद करने के लिए बुलाया तुम्हारे खुतुता है यह आया खामो उसके बाद इमाम आली मुखाम आगे बढ़ने लगे हुर रास्ता रोकने लगे तो इमाम आली मुखाम ने करके सकीलत का उमक या हुर एह हुर तेरी मात उत पर रोए बड़ा दरहदार सरदार था हुर भी उसने कहा के साहिब जादे आप फिरी अमाजान का नाम लिए मगर मैं जवाबत सेयदा का नाम ले नहीं सकता किसी इमान वाला वो दिल जिसके दिल में इमान है कभी सेयदा का नाम तवहिन से ले नहीं सकता आपके बजाए का और होता तो मैं उसकी माँ का नाम भी लेता लेकिन आप इस साथ साथ रहा आखिर में कहा आप ऐसा कीजिए एक दर्मिया जो रास्ता यार की जो ना कूफा जाए ना बनीना जाए तो मुझे उसर के लिए एक बात मिल जाएगी तो इमाई मावली वकाम दिकले मश्यत के फैसले भी एक तरफ है और रास्ते काट काट कर निकल रहा है तो रास्ता कूफे के तरफ ही पूड़ा है इतने में अबर अबर इबने साथ दुनिया तलवी क्या चीज होती है अब बड़ी चीज यह है लोग बहुत कुछ बोल लेते हैं मगर वह आजमाए ने गए खुश नसीब रहे हाज मा तब भी कर रहे लोग वरना आजमाए जाते हैं इजी से बढ़के निकलते हैं हाँ आजमाए ने अबर इबने साथ हदरते साथ का साथ जादा है और रे का हाकिम है और अबेंदला इबने जियात को तो वैसराई दिया था हाकिम उसकी हाथ के दूचे थे उसने कहा कि अबर उस एक के मखाबले के लिए तुमको जाना पड़ेगा का मैं तो नहीं जाता हुए अहल-बैद का का ममला है कहां जगकरों जानना का करीदissa क petits बात है तो रे की हकूमत की गवर्णरी तुमसे चीन लेता हूँ एक रात का मुक्छा देराँ हाँ घृण कर लो रात तमाम अवर गव होब करता रहा हूँ जाँ नहीं जाँ, नहीं गया तो रे की गवर्णरी जले जाएंगी फिर गवर करा गया तो हुसें से लड़ना है अखिबत बर्बा बर्बाद करना है अपिखो अफ़र्ध। मन्य से गवर करने लगा डूनिया सांदे आ रही आखिबत पीछह ही अगिजा यकीनी AMD मालू हो ही अकिरत जम्री दूनीौमानी मालू हो रिए कि अध्यूंद दंतो मादलो पर इन वाला तरो ताजा घौर नरी का आकिमत की खुदा जाने की खबर खुदा जाने कुफर कलेमात हैं सो मामू जान के पथ, मामू जान, दुनिया दूरोज़ा है, मामू जान, लाग मारो, री की हकुमत को, अल्ला भोजल च दिया आपको, खाओ, खुशी से रो जाई, दीद भी बना लो, दुनिया जाती है, आपकी, ये क्या गभर्णले हुआ दूरे होたशा आपके दमाग में, तो जो शिर पड़ा यही था कि बेटे बाजे से कह रहा है पेरे बहुत के बेटे दुनिया यखीनी शकल में मेरे साथ ने हैं और आखिमत गुमान की शकल में है और आखिमत यखीन की अख्तियार करता है लिखाओं अब दूसरे दिन लशकर लेकर अब अमर इबन साथ मैदान में आया और ऐसे मुखाम पर इमाम को रोक दिया गया जहां पानी ना मिले इमाम आले मुखाम में तीन चार तक्रीरें फर्माई उसके बाद उमर से कहा तुमसे कुछ मश्वरा है दोनों लशकरों के साथ मुलाखा आप किये इबाम आले मुखाम आँ आखरी यह जो अखीकत को वाज़े करने के लिए तक्वीले हुजजद इसे कहा जाता है आखरी तक्वीले हुजद फर्मा रहे हैं यहां तक भी आप आए हैं और पूरे शरीयत के आखकाम अपने तरफ हैं तारीखी आखकाम अपने आखराव आप जाना तुम को पसंद नहीं है इस अपने जियाद को तो सरहदों पर मुजाहिदीन इसलाम जिहाद कर रहे हैं तो चौड़ दिया जाए तो मुजाहिदीन के साथ में जिद्दगी बसंद कर दोंगा तक्मिल हुजद यहां तक सवाला दिया जा रहा है को यह भी पसंद नहीं है कि मैं खुद मामिला तहकर लेता हूं कि एधित से बिलकर मारिखी ने बाद के दो शर्तों का इंकार किया है लेकिन इसको लिखा है यह शर्त यह थी कि जहां से आए वहां से आपस कर तो पर दूसरा यह के सरहद पर जो मुजाहिदीन है वहां मुझे रवाना कर दिया जाए तीसरी शर्त यह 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 तो राजिमी है तो यह रिद्के पार जाने दो मुझे तो उमर इबने साद ने खत लिखा अलहमदुल्लाह जंग की आग थड़ी पड़ गई है यह तीन शर्ते हैं इसमें से कोई भी आख पूबल कर सकते हैं तो इबने जिया जो खत पड़ा अबर इबने साद का बहुत खुश हुआ एक ऐसे सरदार रखत है जो अपने अभीर क की ताज भी चाहरा है अपने खांदान की आखिमत आफियद भी चाहरा है इसमें से किसी एक शर्त को खबल कर लेंगे यह फैसला ही किया था इतनी में शिबर लईन आ गया कम वक्त तो उपसे ज्यादा शखी कम वक्त ही है शिबर शिबर बलते रबर शिबर अपने जबाँ हमकर हैं शिबर इसमिलें कि शिबर शिबर परशनल की हम ईसफंध जाई भी जाई लागर का शिबर भींडान ने ग निखाल ना शिबर शिबर वों शिबर की फूपी और कि और lookin